S P C S education channel में स्वागत है मित्रों। आइए आज का विषय बिंदु है कि मानव जनसंख्या में मेंडल के नियम की उपयोगिता क्या है। यह कंप्लीट क्वेश्चन है, पूछता है बराबर परीक्षा में, ध्यानपूर्वक सुनिए। Utility of Mendel's law in human population. उन्नीस सौ ईस्वी में मेंडल के नियम की स्वीकृति के उपरांत एक औपचारिक आनुवंशिकी की शाखा का उदय हुआ तथा मानव जनसंख्या में इन अध्ययनों का उपयोग निम्नलिखित कार्यों के लिए किया जाने लगा। कौन कौन से कार्य थे? छह कार्य: वंशावली विश्लेषण, चिकित्सीय उपयोग, पैतृकता संबंधी निर्धारण में, अपराध शास्त्रीय अध्ययन में, पांचवा आनुवंशिकी परामर्श के लिए और छठा है पौधे एवं पशुओं के नस्ल में सुधार के लिए। नंबर एक, वंशावली विश्लेषण। मेंडल के नियम से पूरे वंश का वंशावली का विश्लेषण कर यह पता लगाया जा सकता है कि होने वाला आनुवंशिक रोग कहां से आया है और भविष्य में किसको होगा। वर्तमान में इंग्लैंड के राज राशि परिवार में वंशावली उपलब्ध होने के कारण उसके वंश से एक प्रकार का आनुवंशिक रोग का रोग हीमोफीलिया का निराकरण किया जाता है। इस प्रकार से मेंडल के नियम के आधार पर भविष्य में होने वाले आनुवंशिक रोग के बारे में आसानी से पता लगाकर उसका समुचित निदान किया जा सकता है। जैसे कि वर्णांधता है, हीमोफीलिया है। वर्णांधता जिसको कलर कलर ब्लाइंडनेस के नाम से भी जाना जाता है, एक आनुवंशिक रोग है तथा इस रोग से पीड़ित व्यक्ति लाल या हरा रंग में विभेद नहीं कर सकता। वर्णांधता के लिए उत्तरदायी जीन एक्स है जो अप्रबल प्रकृति का होता है, जबकि पुरुष को एक्स गुणसूत्र अपने माता से प्राप्त हो करता है और वह इसे केवल अपने पुत्रियों को ही हस्तांतरित कर सकता है, जबकि एक लड़की को एक्स गुणसूत्र माता से तथा एक्स गुणसूत्र पिता से प्राप्त होता है। इस प्रकार से वर्णांध माता पिता से उत्पन्न संतानों में से आधी सामान्य एवं आधी वर्णांध होगी। एक अन्य अनुवांशिक रोग हीमोफीलिया से पीड़ित व्यक्ति को रक्त के थक्के में परिवर्तित करने वाले गुणों में कमी पाई जाती है। इस रोग में भी एक्स सहलग्न जीनों की भूमिका महत्वपूर्ण होती है। अगला पॉइंट है चिकित्सीय उपयोग। चिकित्सा के क्षेत्र में मेंडल के नियम का उपयोग बड़े ही पैमाने पर किया जाता है। बंदर में पाए जाने वाला आरएच फैक्टर यदि मानव में उपस्थित रहता है तो उसे आरएच पॉजिटिव, यदि आरएच फैक्टर अनुपस्थित हो तो उसे आरएच निगेटिव कहा जाता है, आरएच निगेटिव होता है। यदि आरएच पुरुष की शादी, आरएच पॉजिटिव पुरुष की शादी आरएच निगेटिव स्त्री से हो जाती है तो प्रथम संतान के बाद अन्य संतानों की मृत्यु हो जाती है, जिसे एरिथ्रोब्लास्टोटिक फोटालिस्ट, फोटालिस कहा जाता है। इस प्रकार के अनुवांशिक रोग की पहचान मेंडल के नियम से करके गर्भावस्था के दौरान ही प्रतिरोधी दवा के प्रयोग का परामर्श दिया जाता है। अगला पॉइंट है पैतृकता संबंधी निर्धारण में। मेंडल के अनुवांशिक संबंधी सिद्धांत के प्रतिपादन के उपरांत वंशानुक्रम से संबंधित विभिन्न तथ्यों की जानकारी होने लगी ता इस जानकारी का उपयोग पैतृकता संबंधी विभिन्न प्रकार के विवादों का निपटारा भी किया जाने लगा। यदि दो व्यक्तियों के बीच संपत्ति के उत्तराधिकार के लिए विवाद चल रहा हो तो डीएनए विश्लेषण कर सही उत्तराधिकारी का पता लगाकर विवाद का निपटारा किया जा सकता है। इस प्रकार से मेंडल के नियम का प्रयोग कर माता-पिता एवं संतान के रक्त समूह के आधार पर पैतृकता का निर्धारण कर सही उत्तराधिकारी का पता लगाकर कानूनी झगड़ों एवं विवादों का निपटारा किया जा सकता है। चौथा पॉइंट है अपराध शास्त्रीय अध्ययन में। मेंडल के आनुवंशिकता संबंधी सिद्धांत का उपयोग अपराधी का पता लगाने के लिए भी किया जाता है। अपराधी के जैविकीय अवशेष जैसे कि थूक, खखार, रक्त, लार, वीर्य, पदचिन्ह, उंगलियों के निशान अथवा अस्थियों के अवशेष का विश्लेषण कर अपराधी का पता लगाया जा सकता है। अनुवांशिकी परामर्श के लिए पांचवा पॉइंट, मेंडल के मेंडल के वंशानुक्रम नियम का सर्वाधिक प्रचलित उपयोग वर्तमान में अनुवांशिकी परामर्श के लिए किया जाता है। अनुवांशिकी परामर्श के अंतर्गत भविष्य में होने वाले आनुवांशिक रोग का पता लगाकर उससे बचने तथा उसके रोकथाम के लिए उचित परामर्श दिया जाता है। उदाहरण के लिए एरिथ्रोब्लास्टोटिक फोटासिस जैसे आनुवांशिक रोग रोग को रोकथाम के लिए महिला को गर्भावस्था के दौरान ही प्रतिरोधी दवा के इस्तेमाल का परामर्श दिया जाता है। छठा पॉइंट है पौधे एवं पशु के नस्लों में सुधार। इसके अंतर्गत दो भिन्न भिन्न नस्ल के जीवों के बीच समागत प्रक्रिया के उपरांत एक भिन्न और नए नस्ल के पशु एवं पौधे तैयार किए जाते हैं, जो अपने पैतृक समूहों से अधिक प्रतिरोधी क्षमता दर्शाते हैं। मानव के द्वारा ऐसे नस्लों का निर्माण पशुओं से अधिक मात्रा में दूध एवं मांस की प्राप्ति के लिए तथा पौधे से अधिक मात्रा में उत्पादन की प्राप्ति के लिए किया जाता है। साथ ही इस प्रक्रिया द्वारा खतरनाक जीन के वाहक को प्रजनन से रोककर समाज को इससे होने वाले हानि एवं दुष्प्रभाव से बचाया जा सकता है। इसके साथ ही यह प्रश्न का आंसर समाप्त होता है। आशा करता हूं कि आपको अच्छा लगा होगा। अगले क्लास में अगला प्रश्न हो, आने वाले एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इसके साथ ही मैं आप लोगों से आग्रह करूंगा कि जिन्हें वीडियो अच्छा लगता है वो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।